गाइस मैं तो एडसेंस से काफी अच्छी अर्निंग कर रहा हूं, बट अगर आप लोग एडसेंस से अर्निंग करने में अनेबल हैं तो आप लोगों को मैं बताने वाला हूं AdSense का Best Alternative इस वीडियो में। सो गाइस कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब लोग सही होंगे। आप लोग देख रहे हैं Ft Thoughts YouTube channel और मैं रवि कुमार आप लोगों को बताने वाला हूं कि कैसे आप लोग एडसेंस के अलावा भी अपने वेबसाइट से काफी अच्छी अर्निंग कर सकते हैं। और काफी अच्छी अर्निंग का मेरा मतलब है कि आप लोग एडसेंस में अगर 5 से 10 डॉलर कमा रहे हैं डेली, तो आप लोग दूसरा जो वेबसाइट जिसके बारे में मैं बताने वाला हूं वहां से आप लोग आसानी से 15 से 20 डॉलर कमा सकते हैं। मैं एडसेंस से अभी अच्छी खासी अर्निंग कर रहा हूं, जिसका प्रूफ आप लोगों ने थोड़ी देर पहले देख ही लिया। बट मैं इस वेबसाइट का भी यूज अब करने वाला हूं और कैसे इसमें मैं अपनी अर्निंग को इंक्रीज करूंगा, साथ के साथ मैं आप लोगों को सारी चीजें बताऊंगा। तो ये पहला वीडियो है जिसमें मैं आप लोगों को इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि कैसे आप लोग इस वेबसाइट पे साइन अप करके अपने वेबसाइट को सेटअप कर सकते हैं। तो चलिए गाइज हम फाइंड आउट करते हैं AdSense का Best Alternative. इसके लिए आप लोगों को गूगल पे जाना है और ये वर्ड आप लोगों को टाइप कर देना है वाई डबल एल I x. अब इसे कैसे प्रोनाउंसिएट करते हैं मुझे नहीं पता, तो मैंने स्पेलिंग आप लोगों को बता दी Y double L I X dot com. अब गाइज यहाँ पे आप लोग पब्लिशर एज अ पब्लिशर अपने वेबसाइट को इंस्टेंट अप्रूवल पा सकते हैं। 100% फिल रेट आप लोगों को मिल जाता है, मतलब हर तरीके के एड्स आप लोगों को मिल जाते हैं। इसी के साथ साथ गाइज मात्र पांच डॉलर पे आप लोग अपना जो बैलेंस है उसे निकाल सकते हैं पेपाल के थ्रू। तो आप लोगों को मैं अगर पब्लिशर वाले सेक्शन में लेके आऊं तो आप लोग देख सकते हैं सारी डिटेल्स यहाँ पे आप लोगों के सामने हैं। और गाइज यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ है कि डेली पेमेंट्स आप लोगों के लिए होती है और यहाँ पे मिनिमम जो पे आउट है वो मात्र पांच डॉलर है, मतलब कि आप लोग पांच डॉलर पे भी अपना पेमेंट यहाँ पे निकाल सकते हैं। तो गाइज सारी चीजें मैंने आप लोगों को बता दी। अब कैसे यहाँ पे हमें स्टार्ट करना है, तो हम होम पे आएंगे और यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेंगे, लॉगिन और नीचे आप लोग आएंगे तो लिखा रहेगा क्रिएट अकाउंट। तो क्रिएट अकाउंट पे आप लोगों को क्लिक करना है। यहाँ पे आप लोगों को अपना अकाउंट बनाना है, जो कि बहुत इजी प्रोसेस है। सबसे पहले टाइटल में मिस्टर या मिसेस जो भी आप लोग चुन लीजिएगा, first name, last name, email address, ये तीनों चीजें एंटर करेंगे तो आप लोगों का अकाउंट बनाने का जो फर्स्ट प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगा। अब आप लोगों के ईमेल पे गाइज यहाँ पे एक वेरिफिकेशन ईमेल गया होगा, तो उसे आप लोगों को वेरीफाई करना है। बहुत बार आप लोगों के प्राइमरी वाले फोल्डर में ना आके प्रमोशन वाले फोल्डर में ये ईमेल आता है, तो इसका आप लोग ध्यान दीजिएगा। तो देख सकते हैं गाइज यहाँ पे आप लोगों का लॉगिन क्रेडेंशियल्स होंगे, जो कि user name, password, account ID सारी चीजें होंगी। तो यहाँ से आप लोग अपने अकाउंट में लॉगिन कर सकते हैं, जिसमें आप लोगों का ईमेल एड्रेस और पासवर्ड भी उस ईमेल में मेंशन्ड होगा, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। और एक्टिवेशन लिंक भी होगा, तो सबसे पहले आप लोग एक्टिवेशन लिंक पे क्लिक करके अपना अकाउंट एक्टिवेट करेंगे, then इसके बाद आप लोग लॉगिन करेंगे। तो देख सकते हैं पासवर्ड और ईमेल आईडी दोनों, मैं पासवर्ड को बाद में चेंज कर दूंगा। और इसके बाद आप लोग क्या करेंगे, लॉगिन के बटन पे क्लिक करेंगे तो आप लोग अपने अकाउंट में यहाँ पे लॉगिन हो चुके हैं। अब यहाँ पे इनका कुछ टर्म्स एंड कंडीशन होता है, अगर आप लोग पढ़ना चाहें तो टर्म्स एंड कंडीशन पे क्लिक करिएगा, पूरी आप लोगों के सामने फाइल आ जाएगी, पढ़ सकते हैं। और इसके बाद कंप्लीट रजिस्ट्रेशन के बटन पे क्लिक करके यहाँ पे इंडिविजुअल है या कंपनी है तो इंडिविजुअल चुन लीजिएगा और इसके बाद ये सारी इंफॉर्मेशन भर के कंटिन्यू के बटन पे आप लोग क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप लोग अपना एक मोबाइल नंबर भी ऐड कर देंगे फॉर फर्दर कम्युनिकेशन और इसके बाद स्काइपी अगर आप लोग यूज करते हैं तो यस करिएगा, वरना नो सेलेक्ट कर दीजिएगा। और पेमेंट में मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा कि आप लोग पेपाल सेलेक्ट करिएगा, जिसमें मिनिमम जो पे आउट है वो मात्र पांच डॉलर है, मतलब पांच डॉलर होते ही आप लोग अपना पेपाल से पैसे निकाल सकते हैं। यहाँ पे आप लोग अपने पेपाल का एड्रेस अमाउंट को आप लोग फाइव डॉलर करके कंटिन्यू के बटन पे क्लिक कर देंगे। अब गाइज आप लोगों का जो रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट हो चुका है। अब कैसे आप लोग यहाँ पे अपने वेबसाइट में ऐड लगाएंगे, अपनी वेबसाइट कैसे यहाँ पे ऐड करेंगे, सारी चीजें हम देख लेते हैं। अब गाइज सबसे पहले यहाँ पे ओवरव्यू होगा, देन इसके बाद रिपोर्ट वाला एक सेक्शन होगा जिसमें आप लोगों को अपने वेबसाइट के स्टेट्स वगैरह पता चलेंगे। एड टैक्स में जाके गाइज आप लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ से आप लोगों को एड कोड मिलते हैं तो एड कोड यहाँ से आप लोग जनरेट कर सकते हैं, जैसे बैनर, रीडायरेक्ट एड, स्लाइडर या एंकर एड, पॉपअप, अंडर एड भी आप लोगों को यहाँ पे मिल जाता है और डायरेक्ट लिंक भी मिल जाता है। अब इसके बाद गाइज जो नेक्स्ट चीज है वो है पुश नोटिफिकेशंस। अब पुश नोटिफिकेशंस गाइज मैं तो आप लोगों को रिकमेंड करूंगा इसका यूज मत करिए, क्योंकि वेबसाइट का जो यूजर एक्सपीरियंस होता है वो बहुत ज्यादा ये बेकार कर देती है, तो मैं तो आप लोगों को रिकमेंड नहीं करूंगा, बट अगर आप लोग करना चाहें तो कर सकते हैं, वो भी मैं आप लोगों को बता दूंगा। साइट ऐड करने का कोई यहाँ पे फॉर्मूला नहीं है, आप लोगों को सिर्फ ऐड जो टैग्स मिलते हैं अगर आपने अपने वेबसाइट पे ऐड कर दिए तो इस वेबसाइट में आप लोगों की वेबसाइट ऐड हो जाएगी। तो देख सकते हैं वेबसाइट टाइप मेरी मेन स्ट्रीम है। अब फॉर्मेट मैं चुन लूंगा यहाँ पे और जो भी मेरे को बेस्ट लगता है, जैसे मेरे को 300 इंटू 250 वाला जो फॉर्मेट है वो बेस्ट लगता है। प्लेसमेंट का नाम यहाँ पे आप लोग दे सकते हैं। अब ये कौन सा बैनर है तो जेनरिक बैनर पे सेलेक्ट करिएगा और यस कर दीजिएगा। तो देख सकते हैं कोड आप लोगों के सामने आ गया। अब इस कोड को आप लोग कॉपी करिए। अब इसे आप लोग अपने वर्डप्रेस वेबसाइट, ब्लॉगर वेबसाइट किसी में भी ऐड कर सकते हैं। बहुत ईजिली आप लोगों को करना क्या है, अगर आप लोग ब्लॉगर यूज कर रहे हैं तो मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ गाइज। ये मेरी एक वेबसाइट है जो कि मैंने अभी 5-10 दिन पहले या 1-2 महीने पहले बताई थी, मेरे को जनरली याद नहीं है। अब इसको मैंने बनाया था गाइज फरवरी में, देख सकते हैं। अब इसके बाद गाइज मैं आप लोगों को दिखाऊं तो लेआउट में आप लोगों को जाना है। लेआउट में जाने के बाद गाइज ऐड अ गैजेट का एक बटन दिखेगा आप लोगों को, इस पे क्लिक करना है। देन इसके बाद H T M L JavaScript select कर लेना है और कंटेंट में जो पेस्ट करना था आप लोगों ने जो कॉपी किया था उसे पेस्ट कर देना है और दैट्स इट, ये हो गया। अब मैं यहाँ पे एड ब्लॉकर यूज कर रहा हूँ तो एड ब्लॉकर मैं पॉज कर देता हूँ और इसके बाद अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ तो आप लोग देखेंगे कि यहाँ पे इस वेबसाइट के एड शो होने लग गए हैं। और गाइस देख सकते हैं किसी भी तरीके के अडल्ट एड नहीं है, मेन स्ट्रीम एड है। अब गाइस इस पे जो सीपीसी मिलता है इस वेबसाइट का वो काफी अच्छा है। अगर आपके एड्स पे क्लिक होते तो काफी अच्छी अर्निंग आप लोग इस वेबसाइट से कर सकते हैं। और यहाँ पे पुश नोटिफिकेशंस के बारे में मैंने आप लोगों को बताया था, तो ब्लॉगर साइट्स के लिए भी पुश नोटिफिकेशन मिलती है और दो ऑप्शन मिलते हैं, अडल्ट कंटेंट या नॉन एडल्ट कंटेंट। तो नॉन एडल्ट कंटेंट आप लोग सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आप लोगों के सामने यहाँ पे स्क्रिप्ट का यहाँ पे जो कोड है वो आ जाएगा, जिसे आप लोग हेड वाले सेक्शन में पेस्ट कर सकते हैं। तो इसके लिए थीम पे आप लोग क्लिक कर दीजिएगा, एडिट एचटीएमएल पे क्लिक करिएगा और यहाँ पे गाइस हेड वाला सेक्शन आप लोगों के सामने आ जाएगा, जैसा कि देख सकते हैं।
तो हेड वाले सेक्शन में आप लोग इसे पेस्ट कर सकते हैं, बहुत ही इजीली ये पेस्ट हो जाता है और इसके बाद आप लोग सेव करेंगे तो आप लोगों का जो कोड है वो सेव हो जाएगा। मैं यहाँ पे रेकमेंड करूंगा कि आप लोग पुश नोटिफिकेशन यूज ना ही करें, क्योंकि गाइज इससे जो यूजर एक्सपीरियंस होता है वो बहुत ज्यादा बेकार हो जाता है। बट सबकी अलग-अलग अपनी सोच होती है, तो अगर आप लोगों को यूज करना है तो सेम प्रोसेस ऐसे ही रहेगा। अब इसके बाद गाइज देख सकते हैं मैंने सारी चीजें आप लोगों को बता दी और ये पहला वीडियो था इस सीरीज का जिसमें मैं आप लोगों को एडसेंस के अलावा भी अदर वेबसाइट से अर्निंग करके दिखाने वाला हूं। तो अगर मेरे को इस पे अच्छा रिस्पॉन्स मिला तो मैं इसका सेकंड पार्ट लेके आऊंगा जिसमें मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे आप लोग इस वेबसाइट से भी एडसेंस से ज्यादा अर्न कर सकते हैं, वो भी बहुत ही इजीली। आप लोगों को करना क्या है, जो स्टेप्स मैं आप लोगों को बताऊंगा उसे फॉलो करना है और वो स्टेप्स आप लोग फॉलो करते हैं तो आप लोग अच्छी खासी अर्निंग या एडसेंस से भी अच्छी खासी अर्निंग आप लोग कर सकते हैं। आप लोगों को सिर्फ मेरे स्टेप्स को फॉलो करना है। अब इसके बाद गाइस देख सकते हैं पेमेंट वाले सेक्शन में आप लोग अगर जाते हैं तो मिनिमम पांच डॉलर की पेमेंट है। जैसे ही पांच डॉलर होगी तो डेली आप लोग अपने पेमेंट को निकाल सकते हैं, तो और पेपाल के थ्रू आप लोग अपनी पेमेंट निकालेंगे। सो गाइज आई होप आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। सारी चीजें आई होप मैंने आप लोगों को बता भी दी होंगी। अब सेकंड पार्ट आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है, अगर आप लोग मुझे अच्छा रिस्पॉन्स देंगे तो सेकंड पार्ट बहुत ही जल्दी आएगा जिसमें मैं आप लोगों को फर्दर स्टडी करके बताऊंगा कि कैसे आप लोग इस वेबसाइट से भी एडसेंस से अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। सो गाइज आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अंटिल then good bye.